दिल्ली कोचिंग हादसे के बाद राजधानी patna में भी कई कोचिंगों पर नकेल कसती हुई नजर आ रही है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Delhi coaching हादसे के बाद एक तरफ जहां bihar सरकार राजधानी patna के तमाम कोचिंगों के लिए साफ-साफ अपने अधिकारियों को ये आदेश दे देते हैं कि तमाम कोचिंगों का निरीक्षण किया जाए, व्यवस्था देखी जाए ताकि किसी प्रकार की आने वाले दिनों में इस तरह की घटना राजधानी patna में ना हो। ऐसे में आपको बताते चलें कि patna के DM डॉक्टर चंद्रशेखर ने तमाम कोचिंगों के निरीक्षण करवाए और अब उसके रिपोर्ट भी जारी कर दिए गए हैं। और अब ये खबर निकलकर सामने आ रही है कि राजधानी patna में 138 Coaching संस्थानों पर ताला लगा दिया गया है। कोचिंग हादसे के बाद bihar में इन संस्थानों पर सख्ती बढ़ गई है। राजधानी patna के 138 Coaching संस्थानों के निबंधन के लिए आवेदन अस्वीकृत कर दिए गए हैं। अनुमंडल पदाधिकारी रद्द आवेदन वाले संस्थानों की जांच करेगा। जांच में देखा जाएगा कि निबंध के लिए आयोग पाए गए आवेदन वाले Coaching संस्थानों का अवैध ढंग से संचालन तो नहीं हो रहा है। यदि अवैध ढंग से संचालन हो रहा है तो उन पर कार्रवाई होगी। जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की अध्यक्षता में जिला स्तरीय कोचिंग निबंध समिति की बैठक हुई। इस वरीय पुलिस अधीक्षक राजीव मिश्रा, जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी राजकमल और समिति के अन्य सदस्य भी उपस्थित थे। बताते चले कि जिला अंतर्गत कोचिंग के निबंधन के लिए कुल 936 आवेदन प्राप्त हुए हैं। इनमें से 413 कोचिंगों का निबंधन पहले ही हो चुका है। आवेदनों की जांच के बाद 138 Coaching संस्थानों को निबंधन के लिए आयोग पाते हुए इन आवेदनों को अस्वीकृत कर दिया गया है। जिलाधिकारी ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को इन 138 अस्वीकृत आवेदनों की सूची अनुमंडल वार से अलग अलग कर संबंधित अनुमंडल पदाधिकारी को उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। साथ ही निबंधन के लिए लंबित आवेदनों को जल्द से जल्द निपटारा करने का भी निर्देश दिया है। पदाधिकारी की टीम द्वारा जांच में जिन जिन Coaching संस्थानों में कमियां पाई गई हैं उनके ही संचालकों और प्रबंधकों को इस पर आशय का नोटिस दिया जा रहा है। अधिनियम के प्रावधानों के तहत क्यों नहीं उनके विरुद्ध दंडात्मक कार्रवाई की जाए। अगर स्थिति में सुधार नहीं हुआ तो कई संस्थानों पर ताला भी लग जाएगा। नोटिस प्राप्ति के साथ ही उनके अपने पक्ष रखने के लिए दो हफ्ते का समय दिया जा रहा है। अधिनियम में किसी प्रावधान का उल्लंघन करने पर प्रथम अपराध के लिए पच्चीस हजार रुपये और द्वितीय अपराध के लिए एक लाख रुपए दंड का प्रावधान है। द्वितीय अपराध के बाद निबंधन रद्द किए जाने का भी प्रावधान बताया जा रहा है। तो एक तरफ दिल्ली में जो कोचिंग हादसा हुआ है उस हादसे को लेकर तमाम patna में Coaching संस्थानों को लेकर patna जिलाधिकारी के तरफ से आदेश पहले ही जारी कर दिया गया था। निरीक्षण किया गया और निरीक्षण करने के बाद 138 ऐसे Coaching संस्थान है जिसको लेकर अब जिलाधिकारी ने साफ-साफ उन तमाम Coaching संस्थानों के मालिकों से इस संस्थानों को और बेहतर करने के लिए कहा गया है और अगर बेहतर नहीं किया जाता है और जांच में यानी निरीक्षण में कुछ गैर चीज़ें पाई जाती हैं तो उसके बाद उन पर बड़ा एक्शन भी लिया जाएगा। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।